हे गाइस, मैं हूं Suraj Kanyal और स्वागत करता हूं आपका Hitechbharat इस यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों बिना किसी देरी के चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप कैसे Outlook एप्लीकेशन के अंदर किसी भी मेल को आप क्रिएट करते हो और समझो उसको जो है आपको फिर बहुत सारा उसके अंदर काम है उस मेल के अंदर और भी करना है, तो उसको आप जो है डिले कर देते हैं, थोड़ी देर के बाद करना चाहते हो तो उसे आप जो है क्या कर सकते हैं, Draft में सेव कर सकते हैं। जहाँ पर Draft पे सेव करोगे ना तो आपका जो है सेव रहेगा, बाद में उसको आप जो है वापस से कंटिन्यू कर पाओगे। तो दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं वीडियो और जानते हैं कि कैसे आप जो है Microsoft Outlook इस एप्लीकेशन के अंदर अपने Emails को जो आपको सेंड करना है उसे आप जो है Draft में कैसे सेव कर सकते हैं। जहाँ पर आपको यहाँ पर टैप करके यहाँ पर आपको जो है एक Email डाल देना है, ठीक है। यहाँ पर डालने के बाद सब्जेक्ट वगैरह लिख लेंगे और यहाँ पर आपको जो है मेल अपना लिख देना है। लाइक यहाँ पर मैंने मेल लिख दिया। अब यहाँ पर मुझे जो है क्या इसमें मेल में मेरे को और बाद में कंटिन्यूएशन करना है, तो मैं इसको Draft में सेव करने के लिए क्या करूँगा, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा Draft में सेव करने के लिए बैक का, ठीक है। बैक के ऑप्शन पे जैसे आप टैप करते हो ना तो आपका जो मेल होगा वो ऑटोमेटिकली Draft में जो है सेव हो जाएगा। आपको यहाँ पर टैप करना है और यहाँ पर टैप करने के बाद यहाँ पर आप आओगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Drafts का ऑप्शन दिखता है, उसके ऊपर आपको टैप करना है और जो हमने मेल बनाया तो वहाँ पर आपको दिखाई देगा। इसके ऊपर आपको टैप करना है और जो जो आपने लिखा था वो सब आप यहाँ पर कंटिन्यूशन वापस से कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है अपने मेल्स को जो है Draft में सेव कर सकते हैं। बाद में बैक करोगे तो वापस से जो है वो अपडेट हो जाएगा और Draft में उस तरीके से दिखाई देगा। तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक करेगा, नहीं तो चैनल को SUBSCRIBE करेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।